दिवाली चली गई है और अपने पीछे छोड़ गई है बहुत सारी यादें और ये खील सबके घर में रहती होगी ना। कई लोगों के घर में तो महीनों भर पड़ी रहती है और पता ही नहीं चलता इसका क्या करें। छोटे में तो हम इसकी ना नमकीन बना के खा जाते थे और अभी मैं आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिसको आप दो मिनट में बना के तैयार करेंगे और मिनटों में सब इसको फिनिश कर देंगे। So hey guys welcome back to my channel happy hours. तो कैसे हैं आप लोग? तो चलिए फिर इस टेस्टी इंस्टेंट झटपट से बन जाने वाली रेसिपी को बना के तैयार करते हैं। तो मैंने एक कढ़ाई ले ली है जिसपे मैंने थोड़ी सी खील डाल दी है। अब हमको क्या करना है, बस एक मिनट के लिए खील को हमने लगातार चलाते हुए हल्का सा भून लेना है। इससे क्या होगा, थोड़ा इसमें ना क्रिस्पीपन आ जाएगा, जिससे इसका फ्लेवर और ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा और खाने में बहुत मज़ा आता है। खील के साथ साथ मैं इसमें थोड़े से ना सफ़ेद वाले तिल डाल रही हूँ, जिससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा यम्मी आएगा। मतलब मज़ा आ जाने वाला है आपको अगर आप एक बार बना के ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अगर आप तिल नहीं भी डालते हैं ना तो नहीं भी डालिए, बट अगर तिल डालोगे ना तो ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो तिल डालने के बाद वापस से एक मिनट के लिए मैंने इसको भून लिया है, तो बस दो ही मिनट हमने इनको भूना है। अब इसको हम फटाफट से एक प्लेट में निकाल लेते हैं, सारा निकाल लेंगे। अब वापस से मैंने कढ़ाई ले ली है जिसमें मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा गुड़। आप गुड़ की जगह पे चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि हम इसको हेल्दी बनाने वाले हैं और अब जैसे कि विंटर्स आ ही गए हैं तो ऐसे में गुड़ खाना तो वैसे भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। साथ ही साथ इसमें मैं बहुत थोड़ा सा लगभग दो चम्मच पानी ऐड कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करिएगा। फटाफट से हम सारे जो गुड़ है इसको मेल्ट कर लेंगे। देखिए कुछ इस तरह का टेक्सचर इसका हो गया है, अच्छे से गुड़ जो है मेल्ट हो जाना चाहिए। अब गुड़ के मेल्ट होते ही आपको देर नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा इसको पकाना नहीं है। हम इसमें ये खील और तिल को ऐड कर देंगे। अब बस लगातार फटाफट से सारी चीज़ों को मिक्स कर दीजिए। इस स्टेज पे मैंने गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखा हुआ है और बहुत अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे ताकि जो गुड़ है उसकी जो कोटिंग है इस सारी खील पे हो जाए। अगर आप कहीं पे सफ़र में निकल रहे हैं ना तो भी आप इसको बना के अपने साथ रख सकते हैं। सफ़र में इसको खाने का अलग ही मज़ा है। एक सफ़र में आप इसको बहुत अच्छे से एंजॉय करेंगे, एक साथ ही साथ ना धूप में बैठ के खाइएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। तो बस इतनी जल्दी से देखिए कितनी ये कोटिंग हो गई और दो ही मिनट में ये दाने देखिए कितने खिले खिले हो गए। बहुत ही अच्छे से खिले खिले दाने बनते हैं। आप चाहें तो इसके लड्डू भी बना सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा गुड़ की क्वांटिटी बढ़ानी पड़ेगी और गुड़ को थोड़ी देर पकाना पड़ेगा जब तक गुड़ में से एक तार की चाशनी जैसा ना बन जाए। तो ये देखिए कितनी खिली खिली ये बन गई है, एक एक पीस आपको अलग दिख रहा होगा। बहुत ही इंस्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा। अब मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ कर दिया है। बस आप ना एक मिनट के लिए इसको लगातार चला लीजिएगा ताकि ये खिली खिली हो रहे। जब भी आप लोग मेरी रेसिपीज़ वॉच करते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर किया कीजिए ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों ने मेरी रेसिपीज़ को देखा है या फिर ट्राई किया है, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। और यकीन मानिए बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है जब आप लोगों के कमेंट्स आते हैं कि आप लोगों को हमारी वीडियोस पसंद आ रही है। तो यहाँ देखिए हमारी ये Instant recipe बनके बिल्कुल तैयार है। तो I hope आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। चैनल पे अगर आप मेरे नए हैं तो जल्दी से कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब और एंजॉय करिए बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ को। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम Happy Hours में नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.